इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है पदों पाँच कॉमा छः कॉमा सात कॉमा नौ कॉमा के और बीस का समांतर माध्य हमें यहाँ पर दे रखा है ग्यारह। और यहाँ पर हमें k की वैल्यू को निकालना है कि k की वैल्यू हमारी कितनी आएगी। और ये क्वेश्चन हमारा 2017 के एग्जाम में भी आ चुका है और इस तरीके का क्वेश्चन 2015 में भी आ चुका है और 2017 में भी आ चुका है। तो आप इस तरीके के क्वेश्चन को तैयार करके जाना, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत साल से रिपीट नहीं हुआ है, तो इस तरीके का एक ना एक क्वेश्चन जरूर आ सकता है जिसमें हमसे x की वैल्यू या फिर k की वैल्यू निकालने के लिए बोल सकता है। और ये क्वेश्चन हमारा एक नंबर के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। अब इस क्वेश्चन को हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब आगे देखते हैं हम इस क्वेश्चन के सोल्यूशन को। सबसे पहले जो हमें क्वेश्चन में दे रखा है उसको हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। हमें यहाँ पर पद दे रखे हैं पाँच कॉमा छः कॉमा सात कॉमा नौ और बीस, और हमें यहाँ पर इनका समांतर माध्य भी दे रखा है क्वेश्चन में, वो है हमारा ग्यारह। और यहाँ पर हमें k की वैल्यू को निकालना है। तो इसके लिए आपको समांतर माध्य का फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगर आपको समांतर माध्य का फॉर्मूला पता होगा तो आप इस तरीके किसी भी क्वेश्चन को बहुत आराम से कर लेंगे। लेकिन जिन स्टूडेंट को समांतर माध्य का फॉर्मूला नहीं पता वो यहाँ से फॉर्मूले को पहले नोट कर लेना, जो कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख भी रहा होगा। समांतर माध्य बराबर पदों का योग अपॉन कुल पद, यानी कि जितने पद होंगे उनका योग और अपॉन में आ जाएगा जितने हमारे पास पद हैं। तो ये हमारा समांतर माध्य का सिंपल सा फॉर्मूला होता है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें पद दे रखे हैं, पदों को गिन लेंगे कितने हैं वो लिख देंगे और उनको जोड़ करके लिख देंगे, यानी कि उनका योग। और यहाँ पर हमें समांतर माध्य दे रखा है, यहाँ से कैलकुलेशन कर कर यहाँ से हम k की वैल्यू को निकाल लेंगे। अब इसकी कैलकुलेशन को मैं आगे दिखा देता हूँ आपको। तो पहले हम यहाँ पर फॉर्मूला लिख देंगे, अब इनकी वैल्यूज को हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। समांतर माध्य की वैल्यू हमारे पास 11 थी, उसको रख देंगे। पदों का योग जो हमारे पास पद दे रखे थे पाँच छः सात नौ के और बीस, उन सबको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख भी रहा होगा। अब उसके बाद में कुल पद गिन लेंगे कि कितने पद हमें दे रखे थे। तो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छः पद हमें दे रखे थे, तो कुल पद कितने हो जाएंगे हमारे पास छः। अब इनकी आपस में कैलकुलेशन कर लेंगे। यहाँ पर हमारा डिवाइड में छः दे रखा है, ये हमारा ग्यारह के साथ में मल्टीप्लाई में हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। और सारे के सारे पद हमारे इसी तरीके से आ जाएंगे। अब अगली लाइन में इन सभी पदों को जोड़कर हम लिख देते हैं।
तो यहाँ तक हमारा हो चुका था। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो हमारे पास सारे के सारे पद दे रखे हैं इनको हम जोड़ देंगे। के को हम नहीं जोड़ पाएंगे तो के को हम ऐसे ही लिख देंगे। 20 और 5 हो जाएगा 25, 25 और 6 हो जाएगा हमारे पास 31, 31 और 9 हो जाएगा हमारे पास 40 और 40 और 7 हो जाएगा हमारे पास 47। अब हमारे पास यहाँ पर ये समीकरण बन चुकी है, लेकिन हमें यहाँ पर k की वैल्यू को निकालना है। तो जो हमारे पास प्लस का सैंतालीस आया है अभी, उसको हम दूसरी साइड में ले जाएंगे तो वो हमारा माइनस का हो जाएगा और यहाँ पर हमारे पास k की वैल्यू भी आ जाएगी। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा छियासठ माइनस सैंतालीस बराबर के। छियासठ में से हम सैंतालीस को घटा देंगे, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 19 और ये जो हमारे पास k की वैल्यू थी ये कितनी आ जाएगी हमारे पास 19, क्योंकि हमें इस क्वेश्चन में k की वैल्यू निकालनी थी जो कि हम यहाँ पर निकाल चुके हैं। तो यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर भी हो जाएगा। एग्जाम में एक नंबर फ्री का पक्का हो जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो अब आप फॉर्मूले को यहाँ से नोट कर लेना और इस सवाल को आप ढंग से तैयार कर लेना। वैसे तो ये क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां पर आपको इसी तरीके के सारे के सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। चाहे वो क्वेश्चंस हमारे एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों या फिर चार या पांच नंबर वाले हों, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और इस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।